हलो कालव आज मैं आपके लेके आया हूँ एक 7-sitter कार जो की 10 लाग के अंदर प्राइस रेंज में आती है और एक सेपस्ट कार में से सबसे बेस्ट कार है वो भी 4-star के साथ में इंडियन मार्केट में ऐसे सिब दो ही कार आती है अभी कुछ ब्रांड सी इसको प्रिफर करती बनाना तो चलिए आज इस वीडियो में आपको बात करेंगे और बताएंगे कि कौन सी कार मैं लेके आया हूँ कौन सी कार आपको बेस्ट लग सकती है तो चलिए वीडियो को बने रही है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करना सो फ्रेंट्स ट्राइबर का ये है फ्रेंट लूप आप जैसी फ्रेंट में देखेंगे तो आपको यहाँ पर प्रोजेक्टर हैलम देखने को मिलेंगे जो कि बेस मॉडल से आ जाते हैं साथी में यहाँ पर ट्रन इंडिकेटर मिलते हैं जो कि LED नहीं आते हैं हेलोजन बल्ब में आते हैं यहाँ पर एक लाइट की यूनिट है और बात करें थोड़े ही फ्रेंट में तो यह अब बात करें इसके DRL की तो कोई भी DRL अपने को बेस मॉडल में नहीं मिलते हैं यह टॉप मॉडल में ही अपको DRL मिलते हैं आज हमारे साथ में इसाथ भाई जूट चुके तो इसमें कितने वेरेंट साथ हैं सबसे बदा दीजिए लाएं हम इसमें इसमें सब्सें परकाने कि अभी में हमें इसमें खुख इस्छाम भी मॉडल यह गोफिए पश्रील कि आजाती पर गाहिं시क का kisses मॉडल आ जाती जिनके फिलिंग में हाए तो आपने जैसे कि वेरेंट्स के बारे में देखा होगा आपको डिस्प्ले भी हो गया होगा कितने वेरेंट्स आते किस प्राइज में आते को इसे में अरवर्स आरश सब्सक्राइज फर्स वॉल रहेंट्स आ सब्सक्राइज सतल में इसमें वेरेंट्स प्राइज को करնेंपे प्लवफिश कुलाई को नहीं मिलता Deb स्थिंट मैं आता है तो सब्सक्राइब आपने को च Manuel के oh तो सर यह आपको सर ना 72 PS आपको 6000 आर्पय पर देता है और 96 अनेमेंट पर टॉर्क देता है सर आपको काफी बढ़िया सर आपको स्मूथ इंजन मिल लियाता है कोई आपको सर नौईशी नहीं मिलता है वेच आपको ना यह जो आपने डिवाल वाल वीटी आपको इंजन बात क अर्षाद भाई देखिए आप नौर्मल अपन बात कर रहे हैं जैसे सभी का कुश्चन सोगा कि एक हजार सिसी के लगबग का इंजन है इसमें 7% अपन जैसे बैठते हैं तो कई हमें पावर लेकी कोई कमी तो मैं सोस्मूद नहीं है ऐसा सर ना बताए आपको लगता है कि अपने को सर्विस में क्या प्राइज रेंज पड़ जाता है सब्सक्राइब तीन हजार के बीच में आपको चले आती है जो काफी कम है सर को अगर मैंसे से इंजन ऑईल की बात कर लो आपको और सर जैसे आपकी पूलेंट हो गया और आपका वाशर का आपका शेंपो हो ग बाइक का आजाते हैं 150 सी बाइक कर भी इतना खर्चा बैटी जाता है लगबग और यहाली पाइप की बात करें तो जो हमें वाशर में अपन सेंपू अगर यूज करते हैं उसके लिए पाइप लाइन दी गई है अब नॉर्मल इंजन हर किसी के टाइप का ही रहता है देख सकते हैं चाली आफ वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात कर लेते इसके वाइपर की अब अपन बात करते फ्रेंट साइट से इसमें हमें को भी आोटेमेटिक नहीं मिलते हैं यहां पे हमें यहां पे हमें stare है जो की वह करते हैं चली अभाय और देख सकते हैं चलिए अब बात कर लेते इसके dimensions, will base वगरों की इरसाथ भई मैं भी वीवर्स को बता रहा था कि आप इसके dimensions, will base वगरें बताएंगे तो आप हमें सबसे पहले इसके dimensions length बता दीजी क्या है सर इसकी ओर इन length की बात करूं तो 49,90 mm अपको length मिल जाती है 16,40 mm को height मिल जाती है आपको, फिट ground lens अपको 180 mm की आपको ground lens मिल जाता है सर आपको अपन tire size की बात करें तो इसमें क्या tire size हाजता है सर आपको 10-15 inch को ख्लॉक्स मिल का और की साथ आपको tire size मिल जाता है तो फ्रेंट्स जैसा हम बात कर रहे थे आप कर लेते हैं के साइज की मिन्स टायर प्रुफाइल की इसमें 185 पैसट आर्प 15 इंची के हमें इस्टिल रिम में टायर मिलते ना कि अलोई विल में तो चलिए अब बात करते हैं ट्राइबर के अफंट साइट प्रुफाइल की तो यहां पर हमें मिरर में टान इंडिकेटर मिल जाते प्रुफ्रेल में आप 50 केजी तक की का वेट आराम से कवर करके चल सकते हैं अब बात करते हैं तो यहां पर थोड़ा से ग्लास की कटिंग है बहुत यह अट्रेक्टिव करने टाइप से थोड़ा सा डिजाइनिंग पार्ट में दिया गया है और यहां पर हमें मिल जाता है जो कि आगे से ऑपरेट होगा सीट के नीचे से अब यहां पर कुछ भी हमें एलेडी नहीं मिलता है बट राइज रेंज की साब से एक दम पर्फेक्ट डिजाइनिंग के साथ में तैल लाइट मिल जाता है अब जैसी बात करते हैं हमें ट्राइबर की बेजिंग मिल जाती ह साथी में यहां पर कीछे में वाइपर मिल जाता है और यहां पर आप देख रहे होगी जो कि ट्राइबर में अक्तर यूज होता है लोगो आपको यदि दिख रहा होगा प्रॉपर यहां पर हमें लोगो यूज किया जाते हैं जो कि एक हिल्स पर चड़ने का साथ में मैं के इस प्राइज में इस कार में वाइड एंगल के साथ में आता है जो कि एक सेप्टी वीव से देखा जाए तो बहुत ही अच्छा जो कि ज्यादा एरिया कवर कर सकता है अब बात करता हूं मैं इधर साइड में यहां पर में एक रेनॉड की बैजिंग मिल जाती है अब बात करें इस साइड में सेम ऐज़ेई अब भात कर लेते हैं इसकी बूट की कि परहें इसमें आप इसमें बूट मिल जाता और 7चर गोẓं में ध्याइ़ प्रपर 7 इसमें साथ बंडे अप यूज न हा this यदि आप इसको एक 5-seater में चलाना चाहते हैं तो 625-liter का हमें इसमें boot मिल जाता है अब आपको मैं इसको recline करके दिखाता हूँ सीट को की recline कैसे होती है इसे 5-seater में यूज़ कर रहे तो आप इसको यहने आपन कैरी बेक जैसा रखते हैं वैसा आपन इससे लिजा सकते हैं देखे आपको कैसे यहां पर हमें lock मिल जाता है इसे open करेंगे यह चलेगी back side में इसका view इस तरीके से हटा सकते हैं यहां पर मिल जाता है हमें एक फीचे इसे यह उस side में चल जाती है और यह मिल जाता है हमें 625 बेटर का बहुत ज्यादा आप इसको चाहें तो ऐसा कहीं पे भी आप lock करके carry करके लिजा सकते हैं जैसा कि आपने देखा वापन इससे बन करते हैं वैसी हमें यहां पर पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं कैमरे के साथ में मैं जब आपको बताना भूल गया था चलिए अब बात कर लेते हैं ट्राइबर आपने साउंड सुना होगा यदि मैं इसको पास में होगा तो यह अन्लॉक हो जाती है चलिए अब बात कर लेते ट्राइबर के इंटिरियर के जैसा ही हम ट्राइबर के अंदर में आते तो हमें मिल जाते एक खुबसूरत सा इंडिकेटर जिसमें हमें यहां पर वॉल्यम के इसमें हमें सारे फंक्शन के लाइट प्रॉपर वे में दिखाई देते हैं और बहुत ही अच्छा लुक प्रवाइट कर रहे हैं ना कि इतना ज्यादा ऐसा भी नहीं कि जो आखों में चूबे बट एकडब नॉर्मल वे में बहुत ही अच्छी डिजाइन के साथ में आता ह बते हैं अब बात करते हैं डूर्स साईड कि जो कि ड्राइवर्ट का है यहाँ पर यहां पर Golf्रहाय के साथ में मिल जाता है कि यहां पर हमें ticket holder वगर ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता sun visor में यहाँ पर हमें rear view mirror मिल जाते हैं जो कि हमें hand से adjust करना पड़ता है ना करी automatic dim वगर एक option मिलता है यहाँ पर हमें reading lamp मिल जाते है जो कि door के साथ में off का भी कराम करता है off cbs में यहाँ पर मिल जाती है माइक की placement जो कि इसमें mic assistant याने बोला जाया तो कार को हम instruct करते हैं वो voice command वगरी के लिए यहाँ पर हमें mic की placement दी जाती है अब बात कर लेते हैं sun visor की जो की course driver side में है यहाँ पर हमें vanity mirror देखने को मिल जाता है यहाँ पर मिलते हैं एस इवेंट्स अब बात करते हैं इसके glove box की तो यहाँ पर हमें दो glove box मिलता है जो कि यहाँ पर देख रहे होगे आप यहाँ पर normal documents वेगर आप हम रख सकते हैं अब बात कर लेते हैं नीचे के glove box की यहां पे हमें पूरे तरीके से हर तरीके के pockets भी दिये जाते हैं जो कि हम चाहे documents हो या laptop हो यहां पी easily हम रख सकते हैं अब इससे मैं बंद कर देता हूँ अब बात कर लेते हैं co driver side के door की यहां पे हमें normal window up and down का option plus handle and lock unlock का option मिलता है अब बात कर लेते हैं इसके seats की जो की co driver side की seats है मैं जो आप को दिखा रहा हूँ अभी यह seat पे एक fabric की बात करें तो बहुत ही जादा खूपसूरत सा इसमें pattern use किया गया है बहुत ही ज्यादा कुशनिंग बहुत सही है यार इतने price range में इस size केस में बहुत प्यारी कुशनिंग दी गई है यहां पे हमें seat back करने को option दिया जाता है seat side करते हैं अब बात कर लेते हैं अपन इसका central console के जैसी बात करते थे यहां पर हमें instrument cluster मिल जाता है इसकी बात हमें थोड़े देर से करेंगे क्योंकि इसमें हमें बहुत सारे points discuss करना है आप जैसी थोड़ा से नीचे में आएंगे तो यहां पर हमें defogging को option मिल जाता है यहां पर hazard lamp को option मिल जाता है जो कि hazard lamp आप यहां पर देख सकते हैं जो कि on हो चुका है यहां पर एक हमें बहुत प्यारा feature मिल जाता है car lock plus car unlock को option मिल जाता है अब जैसी अपन नीचे में आते हैं तो हमें AC के पूरे flow मिल जाते हैं PC के controls basically जो की रहते हैं पूरे control यहां पर मिल जाते हैं हमें automatic climate के साथ में अब बात करते हैं नीचे की यहां थोड़ा सा space मिल जाता है मैं भी की रखा हुआ है यहां पर start stop की बटन मिल जाती है अब बात करते हैं नीचे की यहां पर हमें AUX के साथ में USB cable का भी point मिल जाता है अब जैसी बात करते हैं अपने इसके gear की तो हमें इस पर 5-speed gear manual में मिल जाता है अब बात कर देते हैं इसमें एक technical feature है टेकनिकल ने रेनॉल्ट अपनी बहुत सारी कारों में आजकल यही यूज़ कर रहा है यह switch होता है इसे अप करेंगे तब ही जाके आपको reverse gear लगेगा ऐसे में आपको reverse gear नहीं लगेगा डायरेक्ट आपको यहां पर first gear ही लगेगा अब जैसी अपन पीछे में बात करते हैं तो अभी मैं नहीं पता रेनॉल्ट टॉलो ने दिया था यहां पर हमें हैंडब्रेक मिल जाता है और यहां पर हमें rear view के AC के वेंट्स कंट्रोल को option यहां पर दिया जाता है चलिए यह तो बात हुए front side के हाँ एक और चीच इस driver में हमें steering adjusting मिल जाता है जो कि यहां पर दिया गया है यद क्लस्टर की बात करते हैं हमें इसमें android auto plus apple carplay का option मिल जाता है साथी में हमें आप वाइस कमांड के लिए यहां पर एक switch दिया जाता है इसमें अपन volume adjust कर सकते हैं यहां पर मिल जाती है में setting phone media plus radio के options यदि मैं media पर क्लिक करता हूं तो यहां पर bluetooth वगरे का options मिल जाता है जो कि aux cable अगरे देख सकते हैं इसमें ज्यादा ऐसा कुछ नहीं normal है इस price range में भी apple carplay plus android auto देना बहुत थी भाई बहुत price को manage किया रेनौल्ट ने चलिए अब बात कर लेते हैं रियर साइट की इसे off कर सकते हैं से यहां पर setting भी है बहुत सारी चीज़े है instrument cluster है एक जो की features normal people के लि इसमें चार speaker plus 2 Twitter आते हैं अभी आपको मैं sound सुना दूँगा थोड़े देर से ही अब चलिए अपन इसके rear side में चलते हैं इसे यहां से off कर देते हैं कि यह साइड में जाने से पहले मैं आपको कुछ seats के control बता देता हूं इसे आप recline कर सकते हैं इस साइड में यहां से अप होके देख रहे होगे आप यहां से आप सीट को आगे पीछे up and down कर सकते हैं यह recline angle भी यहां से set हो सकता है देखो आप इससे back करना चाहूं तो आपको बैक कर देता हूं पूले यदि मैं इसको यह करूं तो यह front में आ जाएगी यानिए आप इसको recline यहां से सेट कर सकते हैं यहां पर हमें airbag की बेजिंग मिल जाती है जो कि four airbags आते हैं जो कि एक street में एक steering में एक dashboard में यहां पर देखने को मिल देगा आपको और इस side में आते हैं अब जैसी अपन थोड़े से front में बात करें तो यहां पर हमें lights के control मिल जाते हैं जो कि आप बात कर लेते हैं फन रियर की चलिए बात करते हैं अप रियर साइट की जैसी आप रियर साइड में बैठेंगे तो यहां पर आपको ac vents मिल जाते हैं दोनों side में आप इस events दिए गया है इसका control यहां पर मिल जाता है और same ac vents हमें back side में भी मिलते हैं अभी आपको back side जाएगे जब proper way से दिख जाएगा और यह seat का यदि मैं आपको दिखा पाऊं तो यहां पर तीन बंदे generally कई कारों में हमें देखने को मिलता है बट इस कार में ऐसी कोई भी options नहीं है जिससे की तीसरा बंदे को बैठने में बहुत ज्यादा आसानी हो सकती है हो सकती के होगी अब जैसे यहां बात करें तेहां पर हमें 12 वोल्ट का DC charging point मिल जाता है window up and down को option मिल जाता है यहां पर sit belt के placing जो के सामने के लिए है और यह back side वालों के लिए है चलिए अब इसमें आपको back side में जाके दिखाता हूं third row में third row में कैसे जा पाते हैं so friends हमें third row में जाने के लिए हमें left side से जाना पड़ता है हम दूर को जैसी open करेंगे तो इस seat में हमें इसको बस यू राउंड अप करना है यह automatic dumbled होके उपर चल जाएगी उसके बाद में easily यहां पर हमें grab handle देखने को मिलता है इस पर तरीके सपन बैठ सकते हैं बैठने के बाद में इस seat को अपन लॉक करके से अपकर सकते हैं और यदि उसके बाद में बात कर तो यार काफी ज्यादा legroom बच जाता है बाकियों के मुताबिक तो बहुत अच्छा है headroom की बाद तो sufficient है यहां पर मिल जाते हमें ac events यह set कर सकते इसका flow हम वहां से seat belt देखने को मिलते हैं यहां पर हमें 12 वोल्ट का charging point देखने को मिलता है socket यहां पर आप पकड़के बैठ सकते हैं एक holding type का है ज्यादा ऐसा pretty कुछ यह नहीं है बड़ कुल लगता है देखने में साइड में भी सी मिलता है चलिए यह तो बात होगा इसके रियर साइड की अब मैं आपको बता दूँ इसमें इधर साइड में भी आपने बैठते हैं तो ऐसा नहीं है कि हमें जाने में uncomfortable feel होगा यह कुछ होगा सब्सक्राइब कर सकते हैं वैसे जनरली तो थार्ड रो बच्चों के लिए बनाई जाती है बट इसमें बैठ सकते है डल्स बैसा कोई ज्यादा है फिर ऐसा कुछ लोड लेने वाला काम नहीं है बैक साइड से देखे तो ऐसी दिखती पूरी करवा देता हो साउंड कैसा रहता है इसमें मैंने जैसा कि आपको बताया तो फूर स्पीकर दो ट्वीटर मिलते हैं तो चलिए इसके साउंड सुन लेते हैं नो कॉपी राइट सौंग यहां पर मैं सॉंग फूल कर देता हूँ तो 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 वेता हुआ कर दो काई बस्वाद कर दिखती हाँ तो फ्रेंड्स मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूं कार के अंदर कितनी नॉइज है और थोड़ी सी कार चला के देखते हैं कि चलने में कैसी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने कार को सबसे पहले तो फ्रेंड्स देखाओगा आपने ज्यादा नॉइस तो है नहीं यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना न भूले और चैनल में ऐसी वीडियो देखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा मिलते हैं से किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जहें